वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं वर्कशीट नंबर 21 जो कि है 21 ऑफ August की क्लास टेंथ की ये वर्कशीट है। इसके अंदर हम देखेंगे पहले Science, फिर हम देखेंगे मैथ्स और फिर देखेंगे हिंदी। तो आइए चलते हैं, Science का जो टॉपिक है इलेक्ट्रिसिटी उसको कंटिन्यू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं heating effect of electric current. So heating effect of electric current आपने एक्सपीरियंस करा ही होगा कि आपके घर में बहुत सारे ऐसे अप्लायंसेज हैं जिसका हीट की वजह से आप उसको यूज़ करते हैं। जैसे कि आपका हो गया इलेक्ट्रिक केटल हो गई, या हो सकती है प्रेस, और या फिर इलेक्ट्रिक हीटर। तो वो किस तरीके से काम करता है आज हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। In an electric circuit is purely resistive, the source of energy continually gets dissipated entirely in the form of heat. तो हमने पहले रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ा हुआ है कि रेजिस्टेंस एक तरीके का आपका मटेरियल लगाया जाता है जिससे इलेक्ट्रिक करंट जो होता है वो फ्लो करने में उसको टाइम लगता है, जिस वजह से वहाँ पर रेजिस्टेंस क्रिएट होने की वजह से वहाँ पे जो हीट इलेक्ट्रिसिटी जो सोर्स ऑफ एनर्जी है वो डिसिपेट होता है, मतलब डिसअपियर होने लग जाता है या फिर आ, अपने सराउंड मूवमेंट नहीं होती और डिसअपियर होता है अपनी सराउंडिंग में हीट की फॉर्म में, और इसी को कहते हैं heating effect of electric current. आगे हम पढ़ लेते हैं इसके किस तरीके से फॉर्मूला है और डिटेलिंग है, किस तरीके से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। Consider current I flowing through a resistor of resistor R, let the potential difference across it be V. तो ये सारे के सारे हम पहले पढ़ चुके हैं, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, रजिस्टर क्या होता है और पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है V। तो हमने इसको हमने ओम्स लॉ में पढ़ा था, V is nothing but voltage, resistance R. Let T be the time. तो ये सारे के सारे एब्रीविएशन हैं जिनको आपको समझना है। And Q be the charge of flow, कितना उसके अंदर चार्ज है। The work done is moving across the charge Q through a potential difference of V is VQ. Therefore, the source must supply energy equal to VQ times T. So ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो रहा है, तो हम इसको ज़रा आसान भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। आइए चलते हैं। तो जैसा कि हमने बात करी थी heating effect of electric current की, तो यहाँ पे मैंने कुछ अप्लायंसेज आपको दिखा रखे हैं एज एन एग्जाम्पल। आपके घर में जो जो हों आप वो भी इसके बारे में पढ़ सकते हैं। आइए चलते हैं, पावर किसे कहते हैं। Power is rate of doing some work. अगर हम इसको फॉर्मूले के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें, work done upon time. So work done per unit time is power. तो ये हो गया इसका जनरल। बट जब इलेक्ट्रिसिटी में इसका जब फॉर्म हम यूज करते हैं तो वो जो वर्क डन होता है वो होता है एनर्जी कंज्यूम्ड। तो कोई काम करने में कितनी एनर्जी कंज्यूम हुई, तो बेसिकली आपको जो सर्किट है उसके अंदर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाने के लिए करंट को कितनी एनर्जी कंज्यूम्ड हुई अपॉन टाइम। तो इसी से आप इसका फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं। तो जो वर्क डन है उसे कहते हैं जूल्स और टाइम जो होता है सेकेंड्स। सो पावर की जो ऐसा यूनिट होती है जूल्स पर सेकेंड, और इलेक्ट्रिसिटी में इसको बोलते हैं वॉट से। तो वन वॉट में क्या होगा, जैसे कि अभी अभी हमने फॉर्मूले में यहाँ पे देखा था, होता है जूल्स पर सेकेंड। तो वन वॉट क्या होगा, one watt equals to one joule per second, one second. तो आप इस तरीके से उसकी, अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप उसको वन वॉट की डेफिनेशन भी आप इसके अंदर बहुत आराम से याद कर सकते हैं। अब वन किलो वाट में कितना होता है, ये सारी की सारी डिटेल आपकी वर्कशीट में भी है, मैं वहाँ पे भी अभी आपको हाईलाइट कर दूंगा। ये बस आपको समझाने के लिए है, इंपॉर्टेंट है। वन किलो वाट, एक किलो में कितना होता है, थाउजेंड ग्राम होता है ना, उसी तरीके से यहाँ पे थाउजेंड वाट होता है। वन मेगा वाट में कितना होता है, थाउजेंड किलो वाट। तो हमने ये चीज पढ़ी थी, watt equals to work done upon charge. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जिसको आपको याद रखना है। हम पिछली वर्कशीट में इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आइए देख लेते हैं आगे इसका हम यूज कैसे करेंगे। तो हमें पता है V equals to W upon Q, watt equals to work done upon charge. अब इसको अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो Q जो हो जाएगा वो V से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपका W equals to V into Q आ जाएगा। और हमें पता है power equals to W upon T, जो पावर है उसका फॉर्मूला हो गया W upon T, ये हमने यहाँ से ले लिया। Power equals to work done upon time. तो इसी चीज को अगर हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दें W की वैल्यू यहाँ पर V into Q में, so power equals to V Q upon T आ जाएगा। और Q upon T हमने पिछली वर्कशीट में पढ़ा था, उसे कहते हैं करंट। सो P का फॉर्मूला हो गया V into I. ये एक इंपॉर्टेंट हमारा फॉर्मूला बन जाएगा P equals to V into I. अभी इसका हम यूज करेंगे। Energy supplied by the source equals to power into time. अगर एक सोर्स है, जैसे आपका प्लग एक सोर्स है, उसकी एनर्जी कितनी वो सप्लाई कर रहा है वो हम कैसे निकालते हैं, वो जितनी पावर दे रहा है टाइम्स कितने टाइम के लिए दे रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप हो जाएगा। Energy supplied by the source. Source क्या होता है, जहां से करंट सप्लाई हो रहा है, तो वो कैसे कैलकुलेट कर जाता है, पावर टाइम्स टाइम, कितने टाइम के लिए वो चला। अब उसी चीज को हम हीट बोलते हैं। सो हीट हो गया पावर इनटू टाइम। अब heat produce in time T. अब हीट हमने P का फॉर्मूला अभी हमने यहाँ से देखा, P equals to V into I, तो हमने P की जगह पे V into I लिख दिया, तो heat produce in time T क्या हो गया, V into I into T। अब ओम्स लॉ में हमें पता है V का फॉर्मूला क्या होता है, I into R। So V की जगह पे हमने I into R लिखा, तो हमारा फॉर्मूला बन गया heat equals to I square into R into T। उम्मीद करते हैं कॉम्प्लिकेटेड डेरिवेशन आपको समझ में आई होगी। जरा वीडियो को दो तीन बार समझ पीछे जाके फिर दोबारा देखें जहाँ पे भी दिक्कत आए, और पुरानी वीडियोस को ज़रूर देखें। पुरानी वीडियोस में अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है। तो अल्टीमेटली आपके ये जो कुछ फॉर्मूलेज हैं ये और ये P equals to V into I, इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखें, आगे आने वाली वर्कशीट में भी इनका यूज होगा। आगे चल लेते हैं, इसी को थोड़ा सा और समझ लेते हैं। H equals to I square into R into T का मतलब क्या है, हीट उतनी ही ज़्यादा होगी जितना ज़्यादा करंट फ्लो करेगा, हीट उतनी ही ज़्यादा होगी जितना ज़्यादा उसका रेजिस्टेंस होगा, हीट उतनी ही ज़्यादा होगी जितना उसका टाइम होगा। ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको वर्कशीट में भी दिख जाएंगे। आइए चलते हैं आगे, एक दो पॉइंट्स और हैं उनको देख लेते हैं। ओम्स लॉ हमें पता है V equals to I R होता है, और हमें अभी अभी देखा हमने P equals to V into I, यहाँ पर P equals to V into I। अब हम इन दोनों को हम रिलेशनशिप इसका बनाएंगे। तो अब मैं I की जगह पर V upon R डाल सकता हूँ, यहाँ से निकाला I, R उधर जाएगा, डिवाइड हो जाएगा V upon R, तो मैंने V upon R डाला तो आपका आ गया V into V, V square upon R। तो ये एक रिलेशनशिप है। दूसरा रिलेशनशिप, जैसे मैंने यहाँ पर I की वैल्यू डाली है, उसी तरीके से V की वैल्यू भी डाल सकता हूँ। यहाँ पे V की वैल्यू अगर मैं डालूंगा I into R, तो फॉर्मूला बन जाएगा I square into R। तो ये तीन चार फॉर्मूलेज हैं सेम। आप बोलेंगे सर इतने सारे फॉर्मूलेज हैं, इतने सारे फॉर्मूलेज इसीलिए हैं because बहुत सारी कंडीशंस अलग अलग दी जा सकती है। कभी वो आपको करंट और वोल्टेज दे देगा, कभी वो आपको टाइम दे देगा, उसी रेजिस्टेंस दे देगा। तो जैसी आपकी कंडीशन होगी उस हिसाब से आपको उसका फॉर्मूला यूज करना होगा। आइए मैं इसको एक समरी में आपको दिखा देता हूँ सारे फॉर्मूलेज एक ही जगह पे। ये एक जनरल फॉर्मूला है जो अभी तक आप पढ़ते आ रहे थे, पावर का वर्क डन अपॉन टाइम, या इलेक्ट्रिसिटी में बोले तो एनर्जी अपॉन टाइम।
और ये आज आपने एक टेक्निकल फॉर्मुलेस पढ़े हैं जिनके बेसिस पे आप कुछ क्वेश्चंस भी करके देखेंगे। So electrical power equals to V into I, ये हमने पहला देखा था। उसके बाद हमने इसके अंदर जब V की वैल्यू डाली I R, तो फॉर्मूला बन गया आई स्क्वायर इंटू आर। फिर जब हमने I की वैल्यू डाली V अपॉन आर, तो ये फॉर्मूला बन गया वी स्क्वायर अपॉन आर। तो आपको ये तीन फॉर्मूलेस आप इनको साइड में लिख लें, जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर कोई क्वेश्चन आए तो ये फॉर्मूलेज में से हम चूज करके उस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो ये जो आपने यहाँ पे जितने भी फॉर्मूलेज हैं वो मैंने आपको पीपीटी में दिखा दिए हैं, तो आप वहाँ से एक बार इनको कॉपी कर लें, चाहे तो आप इनको अब आप रीड कर लेंगे तो आपको समझ में भी आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे फॉर्मूला दिखा था H equals to I square into R into T, तो यहीं से है। इस फॉर्मूले को हम बोलते हैं जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। तो यहाँ पर ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये भी हमने एक्सप्लेन कर दिया था कि वो प्रोपोर्शनल है, तो ये भी हमने पीपीटी में डिस्कस कर लिया है। आगे चलते हैं इलेक्ट्रिक पावर के बारे में। तो पावर के बारे में भी हमने डिस्कस कर लिया था। तो यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ दे रखी है, commercial unit of electric energy is kilowatt. तो किलोवाट में जो कंजम्पशन करी जाती है वो कमर्शियल यूनिट्स के लिए, जैसे कोई इंडस्ट्री में इंडस्ट्री के लिए इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन हो रही है तो उसको किलोवाट में करा जाता है, वेयर जो आपके घर में यूज़ होता है वो वॉट का यूज़ होता है। आगे इन्होंने कुछ इनके यूजेस भी बता रखे हैं, रिलेशनशिप बता रखी है एसआई यूनिट की। One kilowatt equals to one thousand watt, ये अभी हमने बता दिया। अब इसको सेकंड्स में ले जाने के लिए, क्योंकि हमने बोला था जूल पर सेकंड होता है, तो इसको हम three hundred, three thousand six hundred second से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आपका कैलकुलेशन आ जाएगा three point six into ten की पावर सिक्स जूल्स। अब नीचे एक एग्जाम्पल भी दे रखा है, उसको देख लेते हैं। An electric bulb is connected to two twenty volt, तो यहाँ पे V दे दिया उन्होंने, द करंट is zero point five ampere, तो उन्होंने I दे दिया। अब पावर निकालनी थी। अब पावर के हमने तीन फॉर्मूलेस बताए थे, उसमें से यहाँ पे V और I दे रखा है, तो P equals to V into I का हम इसके अंदर फॉर्मूला यूज कर लेंगे। तो जो फॉर्मूले का आंसर आएगा पुट करने के बाद वो आ जाएगा 110 वॉट. यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। Heating effect is desirable in devices like electric heater, ये हम डिस्कस कर लिया है। In electric bulb most of the power consumed by the filament appear as heat and a small portion is radiated as a light. तो आपको जानकर हैरानी होगी जो करंट है वो अराउंड 95% जो है हीट में इसके अंदर डिसअपियर हो जाता है, वेयर एज हीट के अंदर ओनली फाइव और लाइट के अंदर only 5%। Filament of electric bulb is made up of tungsten, ये इसका मटेरियल है, it's an alloy.
यहाँ पे इसके दो आपको फीचर्स बता रखे हैं। It does not oxidize readily at high temperature, it has high melting point 3380 degree Celsius. तो ये टंगस्टन के कुछ खासियत है, इस वजह से उसको यूज करा जाता है बल्ब बनाने के लिए। Electric fuse, it is a safety device that protects our electrical appliances in case of short circuit और ओवरलोडेड। अगर वोल्टेज बहुत ज़्यादा हो जाए तो उस केस में इलेक्ट्रिक फ्यूज जो है वो हेल्प करता है अप्लायंसेस को बचाने के लिए। कैसे? उसके अंदर एक वायर होती है जो कनेक्टेड होती है आपको करंट पास कराने के लिए, तो उसका जानबूझ के मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो लो होता है एक सर्टेन पॉइंट से। जैसे वो पॉइंट अगर टच हो जाता है, मतलब वोल्टेज ज़्यादा हो जाती है, तो वो अपने आप ब्रेक हो जाता है। ब्रेक होने का मतलब है, देखो पूरा अप्लायंस ख़राब हो जाए उससे बेटर है एक फ्यूज़ ख़राब हो जाए, तो वो आपके जो है बड़े बड़े खर्चे बचा लेता है। सो जो मेल्ट जो वहाँ पे वायर लगाई जाती है वो एल्यूमिनियम की हो सकती है, कॉपर, आयरन, लेड, तो इन मटेरियल से वो बनी होती है। तो इलेक्ट्रिक फ्यूज़ जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है आपके इलेक्ट्रिसिटी का। Fuse is always connected in series. तो सीरीज और पैरेलल के बारे में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ लिया था। एक लाइन में होते हैं सारे के सारे फ्यूजेस, एक खराब हो गया तो वो आगे वाले को करंट पास नहीं करता, इसलिए बाकी बच जाते हैं। Current capacity of a fuse is slightly higher than that of appliances. Obviously जो अप्लायंसेज हैं उनसे ज़्यादा इसकी कैपेसिटी इसीलिए होती है बिकॉज ये पूरे घर के लिए दे रहा होता है। बट uh, उसकी एक लिमिट है, जैसे ये लिमिट पार करेगा तो वो फ्यूज उड़ जाना, जिसको हम बोलते हैं फ्यूज उड़ जाता है। आइए चलते हैं इनके आंसर्स की तरफ, देख लेते हैं question answers. Explain the Joule's law of heating. तो पहला आंसर जो है वो आपको यहाँ मिल जाएगा, आपको यहाँ से लिखना है। आपको ये H equals to I square R T, फिर उसके बाद लिखना है this is known as Joule's law of heating. और जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग के बारे में आपको ये सारे के सारे पॉइंट्स भी लिखने हैं। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आप लिख लेंगे। यहाँ पर आपका हो जाएगा फर्स्ट आंसर। आंसर नंबर टू पे चलते हैं। How does fuse wire protect electric appliances. अभी मैं आपको इसका आंसर लिख के दिखा दूंगा, तो आगे अभी देख लेते हैं आगे बाकी क्वेश्चंस क्या कह रहे हैं। Why is the tungsten use almost extensively for filament of an electric lamp? अभी हमने डिस्कस कर लिया था टंगस्टन के बारे में, तो आपने यहाँ से लिखना है ये आपके दो पॉइंट तक। तो पहली लाइन भी filament of an electric bulb is made of tungsten, तो ये इसके दो फीचर्स हो गए, इस वजह से हम इसको यूज करते हैं। तो ये आपका हो गया answer number three. Answer number four, a fuse wire is connected to a live wire, true और फॉल्स? तो फ्यूज वायर हमेशा जो है वो लाइव वायर से ही कनेक्टेड होता है, तो इसका आंसर हो गया ट्रू।
आंसर नंबर फाइव पे चलते हैं। एक न्यूमेरिकल दे रखा है which which use is more energy 250 watt of TV set in one hour एक घंटे में, और 1200 watt of toaster in 10 minutes. आपको क्या लगता है, एक घंटे में टीवी ज़्यादा कंज्यूम करेगा या फिर 10 मिनट्स में एक टोस्टर? तो आइए चलते हैं, इसका आंसर देख लेते हैं और साथ में देख लेते हैं आंसर टू का भी। आंसर नंबर टू हमने यहाँ पे लिख दिया है और एक्सप्लेन हम पहले ही कर चुके हैं फ्यूज़ के बारे में, तो आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। आगे चलते हैं आंसर नंबर लास्ट जो न्यूमेरिकल है, तो इसको मैंने दो तरीके से करा, आप जैसे मर्जी समझ सकते हैं। तो पावर दे रखा था और टाइम दे रखा है, तो हमने यहाँ पे पी लिख, यहाँ पे कंजम्पशन ऑफ निकाल ली है 250 fifty into one hour two fifty watt, और यहाँ पर एनर्जी बाय टोस्टर, यहाँ पे ध्यान रखें 60 से आपको डिवाइड जरूर करना है बिकॉज यहाँ पे हम आवर में ले रहे हैं, तो यहाँ पे 200 वॉट, तो यहाँ पर हम लिख देंगे टीवी इज कंज्यूमिंग मोर। तो दूसरा आपका इसका तरीका हो सकता है ये, आ, मैंने इस पूरे क्वेश्चन को सेकंड्स में कन्वर्ट कर दिया है, तो इसमें अगर कोई डाउट हो वर्कशीट में तो आप पूछ सकते हैं। आगे चलते हैं मैथ्स की वर्कशीट की तरफ। आज की हमारी जो मैथ्स की वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 21, उसमें हमारा नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है similarity of triangles. Similarity of triangle से पहले हमें कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। कॉन्ग्रुएंसी जो हम पिछली क्लास नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, कॉन्ग्रुएंसी और सिमिलैरिटी के बीच में फ़र्क क्या है वो अगर समझ में आ जाएगा तो आपको ये चैप्टर की स्टार्टिंग आपको समझ में आ जाएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्ग्रुएंसी वो चीज़ होती है जब कोई दो चीज़ें एकदम एग्जैक्टली सेम हो। जैसे कि आपके सामने यहाँ पे इयरिंग दिखाई दे रहे हैं, लेडीज़ के जो इयरिंग होते हैं वो दोनों कॉन्ग्रुएंट होते हैं, लेफ्ट इयरिंग और राइट इयरिंग के साथ, बिकॉज इसके अंदर एक चीज़ खास बात होती है, सेम शेप होता है और सेम साइज होता है, जो जो हरे में मार्क कर रखा है, ध्यान रखें सेम शेप सेम साइज। जब हम सेम शेप बोलते हैं इसको हम मैथमेटिकल लैंग्वेज में बोल सकते हैं एंगल्स। सेम साइज जब होता है तो इसका मतलब होता है साइड्स। तो कॉन्ग्रुएंट वो ऑब्जेक्ट होते हैं जिनका एंगल भी सेम होते हैं और लेंथ भी सेम होती है। उसी तरीके से आपका सिमिलैरिटी में दो चीजें एंगल तो सेम होता है उनका, लेकिन साइज अलग होता है, तो उसका साइज जो होता है वो सेम रेशियो में होता है। मैं इसका एग्जांपल आपको यहाँ पर अभी दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे दो बटरफ्लाईज दिखा रखी हैं, ये क्या है, सिमिलर है, मतलब एक जैसी दिख तो रही है लेकिन साइज छोटा या बड़ा है। उसी तरीके से पिरामिड्स, पिरामिड क्या है, सेम दिख तो रहे हैं लेकिन छोटे और बड़े हैं। उसी तरीके से लीफ हो सकता है, और यहाँ पे जो पैर है वो क्या है, कॉन्ग्रुएंट। तो इस वाले क्वेश्चन का जो आंसर हो गया, उन्होंने कॉन्ग्रुएंट बोला था, तो कॉन्ग्रुएंट बोला था तो आपका सही आंसर हो गया आंसर ए।
अब यहाँ पर एक तरीका दे रखा है किस तरीके से आंसर आप लिख सकते हैं अगर दो चीजें सिमिलर हो। अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उसका पहली बात तो ये सिंबल होता है और इसको लिखते हैं साइड जो होती है वो प्रोपोर्शनेट हो जाती है, मतलब A B upon P Q, B C upon Q R और A C upon P R. यहाँ पर जब हम बोल रहे हैं प्रोपोर्शनेट हो जाती है, प्रोपोर्शनेट का मतलब होता है सेम रेशियो में हो जाती है। आइए चलते हैं आगे, देख लेते हैं इसको। यहाँ पे उसने क्वेश्चन नंबर टू बोला है identify the similar hexagons in the following. आप देखेंगे ये और ये एकदम सिमिलर लग रहा है, वेरएज ये दोनों सिमिलर नहीं लग रहे बिकॉज इनका जो एंगल है वो मुझे अलग लग रहा है। तो आंसर हो गया सी एंड डी। आंसर क्या हो गया? C and D. Answer number three पे चलते हैं। ये मैं आपको अभी कॉपी पे दिखा देता हूँ किस तरीके से करते हैं। पहले आंसर नंबर फोर को खत्म कर लेते हैं। All circles are similar and circle having same radius r। तो उसने बोला है कि सारे के सारे सर्कल सिमिलर हैं, तो आपको पता ही होगा कि सारे के सारे सर्कल जो हैं वो सिमिलर होते ही हैं। अगर उनकी रेडियस भी सिमिलर हो जाए तो उसको बोल देते हैं कॉन्ग्रुएंट। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। आगे इसके बाद चलते हैं सेकंड पार्ट पे। ऑल स्क्वायर्स आर सिमिलर. अगर मैं कोई भी स्क्वायर बनाऊं, जैसे कि ये हमने स्क्वायर बना दिया, एक मैं बड़ा स्क्वायर बना सकता हूँ, तो ये दोनों के दोनों स्क्वायर क्या है? सिमिलर है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज समझ में आ गई। यहाँ पर आ जाएगा सिमिलर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट है हमारा all the dash triangles are similar. सारे के सारे कौन से ट्रायंगल सिमिलर होते हैं? Equilateral. Equilateral triangle are similar. तो ये हमारा थर्ड पार्ट में आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आ गया हमारा give two different examples of the following similar figures. Similar figures की दो एग्जांपल आप खुद भी लिख सकते हैं। मैं पहले ए पार्ट का सिमिलर फिगर्स का यहाँ पे बता देता हूँ। तो सिमिलर फिगर का मैंने बता दिया योर फोटो, तो आपकी फोटो जो है वो आपसे सिमिलर है, या हो सकता है टू सनफ्लावर्स, या आप वो भी लिख सकते हैं कि two T shirts of different size. तो आप जब साइज देखते हैं उनका वो अलग होता है, बट शेप उनकी एकदम सेम होती है। कॉन्ग्रुएंट में आप लिख सकते हो कार ऑफ सेम मॉडल, आप दो कार्स देखो तो उनका जो है कलर हो सकता है डिफरेंट हो, लेकिन मॉडल एकदम सेम होगा, तो अंदर से बाहर से सब कुछ सिमिलर सेम दिखाई देगा, तो कॉन्ग्रेंट कहते हैं उस चीज को। NCERT math text book of class tenth, जो आपके हाथ में मैथ्स की बुक है, वो जो मेरे हाथ में बुक है वो एकदम सेम है, एग्जैक्टली सेम, तो उसे कहते हैं कॉन्ग्रेंट। आपके दिमाग में कोई और एग्जाम्पल आ रहा हो तो आप वो भी लिख सकते हैं। आइए चलते हैं, जो एक क्वेश्चन हमारा रह गया है उसको देख लेते हैं। आंसर नंबर थ्री। अब उन्होंने बोला था दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर, तो मैंने देखिए यहाँ पर सिमिलैरिटी का निशान बना दिया कि ये दोनों सिमिलर है। अगर ये दोनों सिमिलर है तो देखो ए जो है पी के साथ जाएगा, बी जो है क्यू के साथ, सी जो है आर के साथ, मतलब A B upon P Q, B C upon Q R and A C upon P R. तो ये मैंने लिख दिया। इसके बाद पहले वाले को और आखिरी वाले को मैं इक्वेट कर दूंगा और इसके अंदर वैल्यू मैं पुट कर सकता हूँ। यहाँ मैंने मैंने फिगर से यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी है, आप देख लीजिएगा। Seven upon P Q equal to twelve upon eighteen, इस दोनों को मैंने सिक्स से डिवाइड करा, six into two, six into three, eighteen. अब मैंने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, पी क्यू उधर चला गया, थ्री इसके साथ चला गया, ट्वेंटी वन आ गया, टू नीचे। इसको जब मैं डिवाइड करूंगा तो टेन पॉइंट फाइव आंसर। सेंटीमीटर मत लिखना क्योंकि क्वेश्चन में सेंटीमीटर नहीं दे रखा। ऐसे दूसरा पार्ट भी देख लेते हैं। अब इन, इन दोनों को इक्वेट कर देंगे, जब हम इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो आंसर आ जाएगा फिफ्टीन। तो टेंथ क्लास की आज की वर्कशीट में इतना ही। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट की तरफ जो कि है हिंदी की।
हेलो स्टूडेंट्स, आइए आपकी हिंदी की अब वर्कशीट देख लेते हैं। Math और Science की बहुत लंबी हो गई है वर्कशीट, अब हिंदी की जल्दी से देख लेते हैं। ये छोटी सी इजी सी वर्कशीट है। तो ये जो वर्कशीट है इसमें आपको करना है लेटर राइटिंग, पत्र लेखन यहाँ पर आपको करना है। तो ये जो है आप ऑलरेडी इंग्लिश में आप कर चुके हैं और ऑफ कोर्स वैसे ही आपको हिंदी में करना है। तो लेटर राइटिंग एक कला है, ये एक स्किल है। तो इसे आप किसी भी लैंग्वेज में लिखे, चाहे हिंदी में, चाहे इंग्लिश में, चाहे राजस्थानी में, चाहे किसी भी लैंग्वेज में आप लिखे, कला ये यही रहेगी, बस लैंग्वेज बदल सकती है। तो अगर आपने इंग्लिश में ये अच्छे से सुना है तो ऑफ कोर्स आप हिंदी में भी इजीली इसे लिख सकते हैं। तो इसमें पत्र लिखते समय पत्र में सहज, सरल तथा सामान्य बोलचाल की भाषा का प्रयोग करना चाहिए। तो आप इसमें बहुत फ्लावरी लैंग्वेज, बहुत बड़े-बड़े शब्द नहीं लिखते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से सिंपल शब्दों को और इजी बोलचाल की जो लैंग्वेज है उनको यूज कर, उसको यूज करते हुए आप ये पत्र लिखते हैं, ताकि पत्र को प्राप्त करने वाला जो व्यक्ति है वो भावों को अच्छी तरह से समझ सके, ताकि जिसको भी पत्र मिला है वो इजीली समझ सके। आप खुद ही इमेजिन करिए, अगर आपको अपने किसी फैमिली मेंबर को लिखना है तो आप कहाँ बड़ी-बड़ी बातें लिखेंगे, क्योंकि जो वो इजीली आपकी बात समझ सकते हैं, आप वही नॉर्मल बोलचाल की, सामान्य बोलचाल की भाषा लिखेंगे। तो पत्र लेखन हम क्यों करते हैं? क्यों? क्योंकि इसके माध्यम से हम अपने भावों को, अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं। एक टाइम था जब व्हाट्सएप, फेसबुक ये सारे मीडिया ऐप्स नहीं थे, तो पत्रों के द्वारा ही लोग जो है आपस में कम्युनिकेट करते थे। तो और जो लोग दूर होते थे उनको भी अपनी बातें पहुंचाते थे। और साथ ही साथ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सामने सामने बात कहने में हिचकिचाते हैं, लेकिन वहीं जब पत्रों के माध्यम से वो कुछ लिखने की बात आती है तो बहुत आसानी से अपनी बात जो है दूसरों को समझा पाते हैं। अब पत्र जो है वो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं पत्र लेखन। तो एक तो होता है औपचारिक पत्र, इंग्लिश में इसको बोलते हैं फॉर्मल लेटर्स, और एक होता है अनौपचारिक पत्र, इंग्लिश में इसको बोलते हैं इनफॉर्मल लेटर्स। तो अगर सिंपल भाषा में बोलूं तो औपचारिक पत्र वो होते हैं जो उन्हें लिखे जाते हैं जिनसे आपका कोई निजी संबंध नहीं है, कोई पर्सनल रिलेशनशिप नहीं है। तो आप ये किन किन को लिख सकते हैं? आप ये बिजनेस लेटर्स लिख सकते हैं, व्यवसाय से संबंधी। आप अपने प्रधान प्रधानाचार्य को पत्र लिख सकते हैं, अपने स्कूल के प्रिंसिपल को कोई आवेदन पत्र लिख सकते हैं, कोई आपको रिक्वेस्ट करनी है, या कोई गवर्नमेंट सेक्टर में सरकारी विभागों में पत्र लिख सकते हैं, या मैगजीन्स में या न्यूज़पेपर्स के जो संपादक, जो एडिटर्स हैं उन्हें जो लिख सकते हैं। तो इस तरह से जो आप फॉर्मल लेटर्स लिखते हैं ऐसे लोगों को जिन्हें आप पर्सनली नहीं जानते हैं, निजी तौर पर नहीं जानते हैं। तो औपचारिक पत्र जो होते हैं, फॉर्मल लेटर्स जो होते हैं, उनकी जो लैंग्वेज होती है, भाषा बहुत ही सहज और शिष्टतापूर्ण होती है। तो आप इनफॉर्मली, क्योंकि पर्सनल रिलेशनशिप नहीं है, तो आप सिंपल, डायरेक्ट और रिस्पेक्टफुल लैंग्वेज यूज करेंगे, कुछ भी इधर उधर की बातें नहीं करेंगे। इन पत्रों में केवल काम या अपनी समस्या के बारे में ही बात की जाती है। तो बिल्कुल टू द पॉइंट आप इसमें बात करेंगे कि भाई ये प्रॉब्लम है, ये इशू है, इसलिए मैं ये लिख रहा हूँ, आपसे आशा करता हूँ कि आप इसके बारे में कुछ करेंगे। तो बहुत ही रिस्पेक्टफुली, शिष्टतापूर्ण आप इसे लिखते हैं। अब जो अनौपचारिक पत्र हैं आपके, वो उन्हें लिखे जाते हैं जिनसे आपका कोई व्यक्तिगत संबंध है या पर्सनल रिलेशनशिप है। तो ये आप अपने परिवार के लोगों को लिखते हैं, जैसे आप अपने माता पिता को, अगर आप हॉस्टल में रह रहे हो तो आप अपने माता पिता को लिख सकते हैं, या कहीं आप दूर घूमने गए हैं आप अपने भाई बहन को लिख सकते हैं, या सगे संबंधियों को या मित्रों को लिख सकते हैं। कोई निमंत्रण देना है, इनवाइट देना है किसी चीज का, या कोई सूचना देनी है, कोई इन्फॉर्मेशन देनी है, तो बड़े सारे रीजंस हो सकते हैं जिनकी वजह से आप अपने रिलेटिव्स को, फैमिली मेंबर्स को या फ्रेंड्स को ये इनफॉर्मल अनौपचारिक पत्र लिखते हैं।
तो इनकी जो भाषा होती है, इस भाषा में थोड़ी सी ढील की जा सकती है। इनमें शब्दों की भी संख्या असीमित होती है, क्योंकि इन इन पत्रों में इधर उधर की बातें भी होती हैं कि और आप कैसे हैं, आजकल क्या चल रहा है, आ, आपका क्या हालचाल है, घर पे सब कैसे हैं, तो इधर उधर की बातें भी इन पत्रों में लिख सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पर आगे इस वर्कशीट में उदाहरण दिया गया है। तो यहाँ पर इस उदाहरण में एक औपचारिक पत्र है, ठीक है। तो इस औपचारिक पत्र का लिखने का आपको यहाँ पर अभ्यास करना है, प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पर दो टास्क है एक्चुअली, मैं आपको बताऊं तो। तो पहला टास्क है अनुमान लगाकर रिक्त स्थान में बॉक्स में से उचित शब्दों को भरिए, ये आपका पहला टास्क है। तो यहाँ पे कुछ ब्लैंक्स हैं, उनमें ये जो आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं ये जम्बल्ड अप है। तो यहाँ वन है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप वन लिखेंगे, यहाँ पर वन है तो इधर से आपको कोई नंबर यहाँ पर लिखना है। तो वो आप इसको पहले तो ये करेंगे, ये आपका टास्क वन है। फिर दूसरा टास्क आपका ये है, किसी भी विषय पर एक औपचारिक पत्र लिखने का अभ्यास कीजिए। तो आपको कोई भी टॉपिक लेना है और उस पर जो है एक फॉर्मल लेटर, औपचारिक पत्र आपको लिखना है। तो ये जो दूसरा क्वेश्चन है ये मैं आपको पहले क्वेश्चन के बाद बताती हूँ। पहले एक बार ये वाला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो जल्दी से देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर इसमें फॉर्मेट दिया गया है, साथ ही साथ इस उदाहरण के तौर पर सबसे पहले पत्र में आप लिखते हैं सेवा में, फिर उसके बाद सेवा में के बाद जिसको आपने पत्र लिखा है उस उसको एड्रेस करते हुए आप लिखते हैं। तो ये जो पहली जो लाइन है, पहला जो ब्लैंक है, यहाँ पे आएगा आपका ये ऑप्शन थ्री, ठीक है। तो आप इसको थ्री को यहाँ पर वन के साथ लिखेंगे। उसके बाद जिसको भी आपने ये लेटर लिखा है आप उसका एड्रेस लिखेंगे, मतलब वो जहां पर काम करता है और वो काम करने वाली जो जगह है वो जहां पर है आप वो लिखेंगे। तो सेकंड नंबर पे आ जाता है। तो इस लेटर को लिखा गया है संपादक महोदय को, मतलब कि एक एडिटर को लिखा गया है। तो हिंदी में हम साथ में ये महोदय वर्ड भी लिखते हैं। अगर वो लड़की है, लेडी है, तो आप महोदया लिखेंगे। तो पहला यहाँ आ जाएगा संपादक महोदय, फिर दूसरा आ जाएगा वो कहाँ के संपादक है, कहाँ के एडिटर है। तो ये जो पहला आपको दिया हुआ है दैनिक हिंदुस्तान, ये आ जाएगा आपके सेकंड ब्लैंक में। उसके बाद चलते हैं थर्ड ब्लैंक में। दैनिक हिंदुस्तान जो ये न्यूज़पेपर है वहां ये कहाँ पर है, तो उसका एड्रेस आपको लिखना है। तो एड्रेस ये एट्थ जो आपका ऑप्शन है, केजी मार्ग नई दिल्ली, ये आप लिखेंगे इस थर्ड ब्लैंक में।
उसके बाद बड़ा ही सिंपल सा है, दिनांक आपको लिखनी है। दिनांक ये दी गई है फोर्थ में, ये फोर्थ 21 August ये दिनांक आप लिख देंगे यहाँ पर। उसके बाद विषय दिया गया है आपको, तो विषय मतलब सब्जेक्ट, तो आपने ये पत्र किस बात पर लिखा है वो शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। तो इसमें फिफ्थ ब्लैंक में आप क्या लिखेंगे, ये जो सब्जेक्ट है ये योग शिक्षा का महत्व, इस पर ये पत्र लिखा गया है, फिफ्थ ब्लैंक में आप ये लिखेंगे। तो ये फॉर्मेट को अच्छे से देख लीजिए क्योंकि आपको भी फिर एक पत्र लिखने का अभ्यास करना है। तो ये जब आपने ये सारा लिख दिया है, सेवा में लिख दिया है, जिसको पत्र लिखना है उसका उसको एड्रेस करते हुए लिख दिया है संपादक महोदय, फिर उन, वो जहाँ काम करते हैं वो लिख दिया है, काम करने की जो जगह है वो जगह का एड्रेस लिख दिया है, फिर दिनांक लिख दिया है, सब्जेक्ट लिख दिया है। उसके बाद आप लिखेंगे महोदय। तो जैसा मैंने आपको कहा यहाँ पर भी संपादक महोदय लिखा गया था तो इसलिए यहाँ पर भी महोदय लिखेंगे। अगर कोई लेडी है तो यहाँ पर संपादक महोदया लिखेंगे, तो इधर भी महोदया लिखेंगे। फिर आगे यहाँ पर आपको कंटेंट दिया हुआ है, तो कंटेंट में यही है कि इस पत्र के माध्यम से आप विद्यालय में योग शिक्षा के महत्व को प्रत्येक व्यक्ति तक पहुंचाना चाहते हैं। आप योग शिक्षा के माध्यम से विद्यार्थी स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होंगे ये बताना चाहते हैं, और योग शिक्षा के जो जो लाभ हैं जैसे कि शरीर की नकारात्मक ऊर्जा को बाहर निकालना, सकारात्मक ऊर्जा को ग्रहण करना, तन मन दोनों को स्वस्थ रखना, सर्वांगीण विकास में सहायता मिलना, तो इस तरह के जो योग के लाभ है वो आपने यहाँ पर एडिटर को लिखे हैं और उनसे कहा है, उन्होंने ये विनम्र निवेदन किया है आपने कि उनके समाचार पत्र में, न्यूज़पेपर में वो योग के प्रति लोगों को जागरूक करें। तो ये आपने उनको लेटर लिखा है। ये लेटर कंटेंट यहाँ लिखने के बाद आप लिखेंगे धन्यवाद। धन्यवाद लिखने के बाद यहाँ पर इम्पोर्टेंट वर्ड आ जाता है भवदिया। तो जैसा कि मैंने आपको कहा इंग्लिश हो या हिंदी लेटर हो, लेटर सेम ही है। तो इंग्लिश में आप लिखते हैं सिंसियरली, तो हिंदी में आप यहाँ लिखेंगे भवदिया। अगर आप लड़की हैं तो यहाँ भवदिया लिखेंगे, अगर आप लड़के हैं, मेल हैं, तो आप भवदिये लिखेंगे, ये आ की मात्रा आप नहीं लगाएंगे, तो ये आप ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं सिक्स्थ पे। फिर सिक्स्थ पे आप क्या लिखेंगे? अब क्योंकि आपने यहाँ पर अब लेटर एंड हो गया है तो ऑफ कोर्स आपको लिखना है कि लेटर किसने भेजा है। तो इसमें सिक्स्थ जो ब्लैंक है यहाँ पर आ जाएगा आपका नाम। तो यहाँ आप लिखेंगे अपना नाम। ऑफ कोर्स अब अपने नाम के बाद आप क्या लिखेंगे, तो सेवेंथ ब्लैंक में आप लिखेंगे अपना पता। तो नाम के बाद लिखते हैं पता।
अब पता लिखने के बाद ऑब्वियस सी चीज है, उसके बाद लास्ट जो ब्लैंक है आपका एट्थ ब्लैंक, इसमें आप क्या लिखेंगे? इस ब्लैंक में, एट्थ ब्लैंक में आप लिखेंगे ये ऑप्शन टू मोबाइल नंबर, ये यहाँ पर आप लिखेंगे। तो चलते हैं अब आपके दूसरे टास्क के ऊपर। अब आपका दूसरा टास्क जैसा मैंने आपको बताया वो ये है कि किसी भी विषय पर एक औपचारिक पत्र आप लिखने का अभ्यास करेंगे। तो हमने आपके लिए यहाँ पर एक सैंपल पत्र लिखा है, आप वो देख सकते हैं, लेकिन उसको देखते हुए आप अपने किसी भी विषय पर एक औपचारिक पत्र लिख सकते हैं। फॉर्मेट यहाँ एग्जाम्पल में, उदाहरण में भी दिया हुआ है, हम जो आपको सैंपल आंसर दिखा रहे हैं उसमें भी फॉर्मेट है। आपको जल्दी से बता देती हूँ हमने क्या लिखा है। तो जैसा मैंने आपको कहा, आप सेवा में से शुरुआत करेंगे, फिर जिसने, जिसको आपने लिखा है, तो आपको याद होगा कि इंग्लिश की वर्कशीट में आपने एक लेटर लिखा था जिसमें एटीएम कार्ड आपका एक्सपायर हो गया था और लॉकडाउन की वजह से आप उसे एक्टिवेट नहीं करा पाए थे। तो हमने उसी को, उसी लेटर को, क्योंकि वो भी एक ऑफिशियल लेटर है, औपचारिक लेटर है, तो उसी को हमने यहाँ हिंदी में लिखा है। तो वहां पर आपने मैनेजर लिखा था, तो यहाँ पर आप उसे प्रबंधक महोदय लिखेंगे। हम अज्यूम कर रहे हैं कि वो एक मेल है। अगर आपको पता है कि आपका ब्रांच मैनेजर फीमेल है तो आप यहाँ महोदया जरूर लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बैंक का हमने नाम लिखा है, बैंक का यहाँ पर एड्रेस लिखा है, फिर ये दिनांक है, फिर विषय यहाँ पर लिखा है सब्जेक्ट की नया एटीएम कार्ड जारी करने हेतु आप ये लेटर लिख रहे हैं। उसके बाद आ जाता है आपका मेन कंटेंट। अगेन मैंने कहा यहाँ फिर से आप महोदय लिखेंगे, सर इंग्लिश में अगर आप लिखते तो, तो यहाँ पर फिर हमने आपका कंटेंट लिख दिया है कि आप उस बैंक के बहुत आ, काफी लंबे समय से ग्राहक रहे हैं, लॉकडाउन के कारण आप अपने बैंक में नहीं जा सके और अपना कार्ड जो है वो सक्रिय नहीं करा पाए, एक्टिवेट नहीं करा पाए, तो इसी के बारे में आपने लेटर लिखा है। उसके बाद अंत में आप यहाँ पर धन्यवाद भी लिखेंगे। धन्यवाद लिखने के बाद आप अपने लेटर में यहाँ पर फिर भवदीय लिखेंगे। अगर आप लड़के हैं तो, अगर आप लड़की हैं तो भवदीया लिखेंगे। फिर अपना नाम, अपना पता और मोबाइल नंबर। तो आप चाहें तो ये सैंपल आंसर लिख सकते हैं या इससे इंस्पायर होकर आइडिया लेकर आप बिल्कुल अपना आंसर यहाँ पर लिख सकते हैं, अपना औपचारिक पत्र लिख सकते हैं। तो आज की वर्कशीट में इतना ही है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इन वीडियोस को आगे पहुंचाइए ताकि और बच्चों को इन वीडियोस से बेनिफिट हो सके। Thank you.